नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल to everyone. Welcome back once again to our channel Exploring Commerce by Sir Saurabh. So today in this video I am going to discuss a very important topic that uh, after two days 12th class exams are going to start. Thirty first को फर्स्ट exam है, हो चुका है exam, उसके बाद सेकेंड exam आपका है थर्टी फर्स्ट को। इकतीस तारीख को जो exam होने वाला है उसका इंग्लिश है और बेसिक सबका है वो साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स ऑल है। और फर्स्ट से आपके इलेवंथ के भी exam, सॉरी टेंथ के exam शुरू हो जाएंगे and as well as twenty of April से इलेवंथ के exam शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ सबसे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बहुत से बच्चों की क्वेरी है कि exam पैटर्न में क्या होएगा, बहुत कंफ्यूजन है and I try my best कि मैं इस वीडियो में इसको क्लियर कर पाऊँ। मेरा सोर्स इस वीडियो जो मैं इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा जेके बोर्ड के साइट पे ये सारा कुछ अवेलेबल है, आप वहाँ जाके एक बार देख सकते हैं। So it's a reliable source you can say. सबसे पहले कंफ्यूजन ये है कि how many marks we have to attempt. देखो जितने भी सब्जेक्ट्स आपके हैं उनका एक वेटेज है, मतलब है तो सभी इस पर हंड्रेड Marks के होते हैं, बट क्या हो रहा है कि exam उनमें सब्जेक्ट्स में प्रैक्टिकल exam आ जाता है बीच में। से एग्जाम्पल जैसे हम बात करें पर्टिकुलरली अकाउंटेंसी की, अकाउंटेंसी का हंड्रेड है, हंड्रेड में से ट्वेंटी Marks का प्रैक्टिकल में चला जाता है, इंटरनल एक्सटर्नल मिला के ट्वेंटी Marks चला जाता है, पीछे बच गया उसका एट्टी Marks. अब गवर्नमेंट की रिलैक्सेशन ये बोलती है कि आपको इस बार सेवेंटी परसेंट attempt करना है, थर्टी परसेंट का आपको रिलैक्सेशन है, जो कि गवर्नमेंट ने जून मंथ में ही नोटिफिकेशन निकाल दिया था। जून 2021 का नोटिफिकेशन है ये कि एकेडमिक सेशन 2022-23 में, सॉरी 2021-22 का जो एकेडमिक सेशन है उसके अंदर ये वाला रूल एप्लीकेबल होगा। तो उसके अकॉर्डिंगली अगर बात करें तो आपका जो पेपर है उसको आपको 80 Marks का एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको, आप ऐसे सभी सब्जेक्ट्स का निकाल सकते हैं। 80 Marks का जो सब्जेक्ट है उसमें 30% रिलैक्सेशन मिल गई, तो it simply means कि आप 56 Marks का attempt करते हैं exam तो वो आपका 80 काउंट होएगा, मतलब 56 Marks इक्वल्स टू 80 हो जाएंगे अगर हम उस क्राइटेरिया से चलते हैं तो। नंबर वन, ऐसे ही सभी सब्जेक्ट्स का अपना अपना है और सबका 30% आपको रिड्यूस हुआ है। <coughs> बट it never means कि आपको पेपर भी कम आएगा, आपका exam पैटर्न वैसा ही रहेगा जैसा है, मतलब उसमें कोई चेंज नहीं है, सारी सेक्शंस वगैरह सब सेम रहेंगी जैसे एज यूजुअल आता है पेपर। आप इसके लिए जेके बोर्ड की वेबसाइट पे जाकर देख सकते हैं, आपको मॉडल पेपर्स भी मिल जाएंगे वहां पर, जिन्होंने अभी तक नहीं भी देखे हैं। I think so कि इस पहले, पहले ये भी क्लियर कर दूं कि जो मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करूं maybe all of you very well knowing, उसको जानते अच्छे से जानते भी हूं, बट जिनको नहीं पता that's why I am going to clear in this video. Okay, so point ये है कि एक तो आपको याद रखना है कि थर्टी परसेंट रिलैक्सेशन जो है वो सब सब्जेक्ट्स के ऊपर एप्लीकेबल होएगा, बट आपको जो क्वेश्चन पेपर है वो बच्चा पूरा ही आएगा, आपको उसमें से, उसमें से अपनी चॉइस से attempt करना है। एक बात ये। दूसरा पॉइंट ये माइंड में क्लियर रखना आपको कि ऐसा नहीं, कहीं भी नहीं, ऐसा रूल में कहीं भी नहीं है कि आपका नेगेटिव मार्किंग हो जाएगा कि नहीं अगर आप 56 से ज्यादा चले गए आपका जो आगे वाला वो नंबर कम, कम हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। दूसरा, कुछ बच्चों को ये लग रहा है कि जो पहला 56 करेंगे वही चेकिंग होगी, कई स्टूडेंट्स को अभी ये लग रहा है कि जो हमारा 56 हमने पहले attempt के टीचर वही चेक करेगा, चेक ही नहीं करेगा, ऐसा भी कहीं नहीं है। आपने जितना पेपर हो सके उतना आपने attempt करना है, उसमें से आपका बेस्ट 56 उठाया जाएगा। It simply means कि अगर आप से एग्जांपल कोई बच्चा 70 Marks out of 80 70 mark attempt कर देता है, उसका पहला क्वेश्चन गलत हो गया 5 नंबर वाला, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका पेपर पूरा चेक होएगा, उस पूरे पेपर के चेकिंग के बाद उसमें से आपके 56 Marks पिक किए जाएंगे। तो आप ये लास्ट टाइम जो है 24 आवर्स या कैसे 48 आवर्स रह गए, आप कंफ्यूजन मत करिए इस बात का, किसी बात से कि ऐसा कुछ है, आपके बेस्ट 56 Marks उठाए जाएंगे। मैं एग्जांपल दे रहा हूं आपको अकाउंटेंसी का, क्योंकि this is also applicable in English. English के पेपर में भी यही चीज एप्लीकेबल होने वाली है, क्योंकि इंग्लिश का वेटेज भी 80 Marks है। तो आप अपनी प्रिपरेशन इसके अकॉर्डिंग लेकर चलिए। This is the exam pattern of जो क्वेश्चन पेपर पैटर्न है उसमें कोई चेंज नहीं है, वो बोर्ड की साइट पे अवेलेबल है, पेपर पूरा ही आपको मिलेगा। आपको attempt उसमें से कम करना है, रिड्यूस का 36%। ओके, एंड नेक्स्ट वन कि जो टाइमिंग है वो प्रोपोर्शनल रिड्यूस हुई है। इंग्लिश की बात करें तो you will get 2 hour 30 minutes for it, मतलब 11 बजे पेपर शुरू होएगा तो आपके पास 2 बजे तक टाइम नहीं है, एक बज के तीस मिनट तक का टाइम होगा। बट अगर आप प्रैक्टिस पेपर दे रहे हैं, जब प्रैक्टिस कर रहे हैं घर पे, तो आप अपना टाइम को 1 घंटे 15 मिनट में खत्म करने की कोशिश करें। इस बात को भी याद रखें आप, 1 घंटा 15 मिनट, क्योंकि 15 मिनट वहां पर ऐसा ऊपर नीचे हो जाता है। और अपने आप को रिस्ट्रिक्ट नहीं करना है, ये मेरा पर्सनल सजेशन है कि आपने 70% ही attempt करना है, बस उसके बाद छोड़ देना है। Try to do some extra, जितना हो सके एक्स्ट्रा करिए, बट टाइम का भी ध्यान रखना आपको, टाइम का भी ध्यान रखना। तो this is the final examination pattern, इसको आप याद रखिए, इसमें कंफ्यूजन नहीं करिए कोई भी। आपको जो क्वेश्चन पर मिलेगा उसको आपको पूरा पेपर वैसा ही होगा, उसमें से आपको अपना पेपर attempt करना है। इंग्लिश की बात कर रहा हूं स्पेशली मैं 56 Marks का, 56 Marks का attempt करें, जितना मर्जी आप attempt कर लीजिए, जो भी आपके बेस्ट 56 होंगे वो उसमें से उठाए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि 56 का पेपर चेक नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी सब्जेक्ट्स का अपने का फिजिक्स का कुछ नंबर होएगा 70 एज में भी, फिजिकल एजुकेशन 60 Marks का, उसका प्रपोर्शन कर लीजिएगा, 42 Marks बनते हैं, उसी अकॉर्डिंग आपने पेपर करना है। टाइमिंग का नोटिफिकेशन अलग से आया हुआ कि टाइमिंग रिड्यूस हुआ है, 2 आवर्स टाइमिंग भी है, 2 our 15 minutes भी है, 2 our 30 minutes भी है। सो I think so कि this is a very crucial matter, that's why I made video on this. तो इस बात का बिल्कुल भी माइंड में कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्लैरिटी से जाइएगा कि आपको कितना attempt करना है, ठीक है, क्योंकि ये अभी लास्ट के टाइम पे इन चीज़ों पर आपने ज़्यादा फोकस नहीं करना अभी।
राइट। तो आराम से आपको ये बात, दो बातें वापस क्लियर कर दो। नंबर वन, टाइम रिड्यूस हुआ है, याद रखें इंग्लिश के पेपर की बात करें टू और थर्टी मिनट्स ही मिलेंगे। एंड नंबर टू, आपको अपना पेपर जो है उसमें से 56 Marks का attempt करना है, बट 56 Marks का बनेगा आपका 80 प्रोपोर्शनेटली करके। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप 56 पे अपने को रोक लेंगे, इसका मतलब ये नहीं है, और ना इसका ये मतलब है कि 56 से आप आगे जाएंगे नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जितना चाहें उतना attempt कर सकते हैं, बट आपके पेपर में से बेस्ट ऑफ 56 ही उठाए जाएंगे। अगर हम इससे कम की बात करें, अगर से एग्जांपल किसी बच्चे ने 50 Marks का attempt किया है, अगर उसको 50 Marks आ रहे हैं 80 में से, तो उसको उसके प्रोपोर्शनल नंबर मिल जाएंगे, उसके प्रोपोर्शनेटली नंबर मिल जाएंगे। एक पॉइंट और बताऊंगा, ये मैंने प्रीवियस वीडियो में भी कहा था, फिर इस वीडियो में रिपीट करूंगा। पासिंग रेशियो जो है वो 80 के अकॉर्डिंग रखी गई है, वो 56 के अकॉर्डिंग नहीं रखी गई है। मतलब किसी पेपर का जो पासिंग क्राइटेरिया होएगा वो आपके 80 का 33% निकाला जाएगा, ना कि वो 56 का 36 33 निकाला जाएगा। वो 56 अटेम्प्टेशन वाला है, वो पासिंग वाले क्राइटेरिया से नहीं है। ये सिमिलर हुआ है कश्मीर में इस बार बच्चों के साथ। बाद में बच्चों ने एलिगेशंस लगाए बोर्ड के ऊपर कि हमारे साथ गलत हुआ, नोटिस निकाला ये। बोर्ड ने फिर ये अलग से गाइडलाइन जारी की थी कि जो पासिंग Marks हैं वो आपके 80 का 33% निकाला जाएगा, ना कि जितना आपने attempt करना उसका परसेंटेज निकाला जाएगा। होप सो कि ऑल द डाउट्स जो भी स्टूडेंट्स सामने इस टाइम आ रहे हैं वो क्लियर हो गए होंगे with this video, and share this video max to maximum student जिनके मन में ये किस तरह का डाउट है। Thank you so much for joining, thank you.